बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। A day in my life में आपको वेलकम करते हैं और दुआ करते हैं अल्लाह ताला आप सबको अपनी ज़ुबान में रखे, खुश रखे, आबाद रखे। और यहाँ पे जो है रूटीन लाइफ शुरू हो चुकी थी और शाम का टाइम है, चाय वगैरह से हम फ़ारिग हो गए थे। असल में आज मेरी sister आ गई थी छोटी वाली और शाम के टाइम पे, तो फिर हम लोग ने चाय वगैरह बना ली, कुछ समोसे वगैरह मंगवा लिए थे। तो इस तरह से हमारा जो है वो शाम का टाइम गुजर गया। फिर हम लोग थोड़ी देर बैठ गए थे, बातें वगैरह कर रहे थे और अपनी अम्मी को बहुत ज़्यादा याद कर रहे थे। अम्मी को हमारी गए हुए तकरीबन डेढ़ साल हो गया है और हम लोग बस याद कर रहे थे अम्मी को। अम्मी की बहुत ज़्यादा याद आती है और मदर्स डे भी था आज, तो मैं पोस्ट वगैरह भी पढ़ रही थी और फेसबुक पे भी, तो मेरी आंखों में आंसू आ रहे थे। सब अपनी मदर्स को जो है वो विश कर रहे थे। तो अल्लाह ताला सबकी मदर्स को हयात रखे और जिनकी मदर्स चली गई हैं अल्लाह ताला उनकी मदर को जो है वो जन्नत के बाग़ों में से एक बाग़ अता करे। तो अब चाय वगैरह पी के जब फ़ारिग हुए तो फिर हमारा प्लान हुआ कि भाई जल्दी से खाना बना लिया जाए। तो सबसे पूछते रहे भाई कौन क्या खाएगा, कौन क्या खाएगा। तो डिसाइड ये हुआ कि कीमा जो है वो भून लेते हैं और चने की दाल बना लेते हैं, चावल बना लेंगे और थोड़ी सी रोटी। तो गर्मी इतनी ज़्यादा थी तो फिर मैंने कहा चलो ठीक है, हम लोग यही सब बना लेते हैं। और तो मैं यहाँ पे खड़े मसाले का कीमा जो है वो भूनने लगी थी। जल्दी जल्दी से मैंने प्याज वगैरह काट लिया था और लहसुन अदरक सब कुछ काट के एक जगह रख लिया था। और दाल भी मैंने भिगो दी थी, जब मैं चाय बना रही थी उसी टाइम पे मैंने दाल भिगो ली थी। तो दाल भी जो है वो अच्छी तरह से भीग चुकी थी, तो मैंने दाल को भी चढ़ा लिया है और अब मैं कीमा को भून रही हूँ। व्यूअर्स मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए। मेरे चैनल पे बहुत अच्छी अच्छी सी आपको बातें सुनने को मिलेंगी और बहुत अच्छे से व्लॉग भी मिलेंगे। <coughs> तो बस देखें यहाँ पे जो है ना आस्तीनें मैंने चढ़ाई हुई है, इसलिए कि गर्मी बहुत ज़्यादा है और मुझसे नीचे आस्तीनें करके काम नहीं होता गर्मी में, तो इसलिए फिर मैं जो है ना आस्तीनें ऊपर कर लेती हूँ अपनी। तो ये मेरी एक हमेशा से आदत है स्लीव्स ऊपर करना। शादी से पहले जो है वो मैं स्लीव्स छोटी पहनती थी तो वही मुझे आदत थी, लेकिन अब जो है शादी के बाद से तो मैंने फिर स्लीव्स जो है वो पहनना शुरू की फुल। तो इस वजह से अब मुझे गर्मी इतनी ज़्यादा लगती है, तो बस इसलिए मैं जो है ना अपनी स्लीव्स ऊपर ही काम के टाइम पे चढ़ा के रखती हूँ गर्मी की वजह से। तो बस जल्दी जल्दी से मैं यहाँ खाना चढ़ा रही थी और मेरी कोशिश ये थी कि जल्दी खाना बने और मैं किचन से बाहर जाऊँ। तो यहाँ पे फिर डिसाइड हुआ कि रोटियाँ जो है वो बाहर से मंगवा ली जाएंगी और एक दो शीरमाल भी मंगवा लिए जाएंगे जो कि मेरी छोटी बहन को बहुत पसंद है। तो मैं कहा चलो फिर मैं शीरमाल भी मंगवा लेती हूँ और उस रोटी बनाने से जो है वो जान छूटी। और रोटी बनाना मुझे सबसे मुश्किल काम लगता है वैसे, और मेरा दिल चाहता है गर्मियों में सिर्फ चावल ही बनते रहें, लेकिन ज़ाहिर सी बात है रोटी खाना भी बहुत ज़रूरी है, तो रोटी भी बनती है। तो गर्मियों के हवाले से जो है वो ये कहना है कि पानी का इस्तेमाल जो है वो ज़्यादा करें और चिया सीड या तुख़्म मलंगा जो है वो पानी में डाल के पिएँ ताकि गर्मी की हिद्दत जो हमारे बॉडी में है वो थोड़ी कम रहे। लेकिन गर्मी जो है वो अभी बढ़ना शुरू हुई है, तो अभी तो बहुत ज़्यादा गर्मी बढ़ेगी। तो व्यूअर्स आप मुझे ज़रूर बताइएगा कि कैसे आपके जो है रूटीन पे लाइफ आई है या नहीं। मुझे तो नींद का इतना ज़्यादा मसला हो रहा है, रात भर मुझे नींद नहीं आती रमज़ानों में, रात भर मैं नहीं सोई हूँ और आदत है ये मेरी, मैं नहीं सोती हूँ रमज़ान में। तो अभी तक के जो है वो मेरी रूटीन ऐसी हो गई है कि रमज़ान में मुझे रात में नींद नहीं ना सोने की वजह से जो है ना अभी तक नींद नहीं आ रही है। और फिर दिन मेरा ऐसा गुजरा इसलिए कि अब ज़ाहिर सी बात है रमज़ान वाली रूटीन तो है नहीं तो जल्दी जल्दी से सुबह उठना पड़ता है और अपने काम सारे निपटाने पड़ते हैं। तो नींद का बहुत ज़्यादा इशू हो गया है। तो बस यहाँ देखें मैं जो हूँ ना जल्दी जल्दी से कीमे को भून रही हूँ और दाल हमारी बन चुकी है तो अभी मैं इसका बघार भी लगा लूँगी। और बघार लगाने के बाद जो है हमारा खाना रेडी हो जाएगा। तो जो बस जैसी खाना रेडी हुआ इतनी में रोटियाँ भी जो है वो हमने मंगवा ली थी। रोटियाँ भी आ गई तो फिर हम लोग ने खाना लगा लिया था। तो आप लोग भी मुझे शेयर कीजिएगा कि आपकी नींद का रूटीन जो है वो अभी कैसा चल रहा है। और नींद डिस्टर्ब हो जाए तो पूरा दिन फिर कोई काम करने का दिल नहीं चाहता और पूरा दिन नींद आती रहती है। और यकीन करें मुझे नींद जो है ना बहुत ज़्यादा पूरा दिन आती है और दिल चाहता है कि सो जाऊँ। लेकिन दिन में ज़ाहिर सी बात है सोने को नहीं मिलता है, काम ही इतने ज़्यादा होते हैं। तो यहाँ पे जो है वो मैं अपने भांजे से बातें भी करती जा रही थी, छोटा सा है लेकिन माशाल्लाह से वो बहुत ज़्यादा बातें करता है और हम लोगों से बहुत ज़्यादा अटैच है। तो मेरी बेटी से और मुझसे तो बस वो फिर जो है ना लगा रहता है हम लोगों के साथ और बातें करना सब। तो मैं उसको बार बार किचन से बाहर भी कर रही थी कि किचन से आप बाहर खड़े होकर मुझसे बातें करें, किचन में नहीं आए, इसलिए कि इस टाइम पे खाना बन रहा है। तो देखिए यहाँ पे चने की दाल जो है ना वो मज़ेदार सी रेडी हो चुकी है। तो अब मैं इसको साइड पे रख के और मज़ेदार सा एक तड़का जो है वो बना लूँगी। चने की दाल बहुत मज़े की बनाती हूँ मैं, घर में सबको बहुत पसंद है। आपको रेसिपी चाहिए हो तो मुझे ज़रूर बताइएगा, मैं आपसे रेसिपी भी शेयर करूँगी। और चैनल को सब्सक्राइब करना प्लीज़ मत भूलिएगा और कमेंट भी कीजिएगा, लाइक भी कीजिएगा और मेरी और वीडियोस को भी देखें, आपको बहुत मज़ा आएगा। तो अब ये देखें, अब मेरी नेक्स्ट वीडियो ज़रूर देखिएगा, मैं उसमें जो है वो डे क्रीम भी बनाऊंगी डीआईवाई, जो कि मैं बहुत अच्छे से इस्तेमाल कर रही हूँ और मुझे इतने अच्छे उसके रिज़ल्ट्स मिले हैं ना, और ख़ुद भी सब कहने लगे हैं कि आपके फेस जो है वो बहुत शाइन करने लगा है, बहुत अच्छा। तो वो मैंने समर के लिए बनाई है, बनाऊंगी, अब ख़त्म हो गई है, तो फिर मैं वो आपके साथ ज़रूर शेयर करूँगी नेक्स्ट व्लॉग में, आप वो ज़रूर देखिएगा। डीआईवाई क्रीम और बहुत इजी है, घर की ही चीज़ों से आराम से बन जाएगी, लेकिन वाकई में उसके अमेजिंग रिज़ल्ट्स हैं। और मैंने ये बहुत ज़्यादा इस्तेमाल करने के बाद आपके साथ शेयर कर रही हूँ, ये नहीं कि मैं आज ही बनाऊँ और आपसे शेयर कर रही हूँ, नहीं। और मेरी बेटी जो है वो वो भी उसको यूज़ कर रही है, तो उसको भी बहुत अच्छे रिज़ल्ट्स मिल रहे हैं इसके। तो ज़रूर आप जो है मेरी वीडियो देखिएगा, मैं नेक्स्ट वीडियो में शेयर करूँगी। तो बस ये देखिए प्याज मैंने इसमें डाल दी है और मैं कभी भी लहसुन का तड़का जो है ना वो चने की दाल में नहीं लगाती हूँ, लेकिन मेरे पास जो है मैंने कीमे के लिए जो लहसुन काटा था ना तो वो रखा हुआ था, तो मैं कहा चलो इसमें लहसुन भी डाल देते हैं, और वाकई में वो बहुत मज़े का लगा। तो लहसुन भी प्याज के साथ जो है वो मैं डाल दूँगी थोड़ी देर बाद, जब प्याज थोड़ी सी हल्की ब्राउन हो जाएगी। तो और पुदीना जो है ना वो मैंने दाल में डाल दिया, चने की दाल में पुदीना बहुत अच्छा लगता है और उससे बहुत अच्छा सा टेस्ट आ जाता है। तो अम्मी हमारी डालती थी पुदीना चने की दाल में, तो इसलिए फिर मैंने भी इसमें डाला है, मैं भी हमेशा डालती हूँ। चने की दाल बहुत मज़े की बनी थी, रेसिपी चाहिए हो तो आप मुझे ज़रूर बताइएगा। और और शेयर कीजिएगा आप लोग भी अपनी रेसिपीज़, कौन सी रेसिपीज़ आपको ज़्यादा अच्छी लगती हैं। तो यहाँ sister मेरी आ गई थी मेरे साथ, थोड़ा सा बात बात कर रही थी और एक दो हाथ उन्होंने भी कीमे में लगा दिए कि चलो मैं भी भुनाई में तुम्हारा हेल्प कर देती हूँ। तो मैं अपनी sister से काम नहीं करवाती, जब वो आती हैं तो मैं कहती हूँ कि तुम आराम करो, आई हो अपने घर से और घर से ख़ुद ही जो है वो इतना काम करके आते हैं और ammi जो है वो हमारी इसी तरह से करती थी। हम लोग जब ammi के पास जाते थे तो ammi जो है वो किचन में फ़ौरन लग जाती थी, लेकिन मैं ammi को कोई भी काम नहीं करने देती थी। मेरी शुरू से ऐसी आदत थी कि मैं अपनी ammi को काम नहीं करने देती थी और मैं ख़ुद ही किचन में बैठा उनको बिठा देती थी और मैं किचन में साथ लग जाती थी। खाना वगैरह सब बनाना, बर्तन वॉश करना, जो भी मुझसे हो सकते थे काम वो सारे मैं करती थी। ammi को मैं बिल्कुल भी काम नहीं करने देती थी। तो याद आती हैं ammi बहुत ज़्यादा मुझे और मेरा बहुत ज़्यादा वक्त गुजरा है। कभी मैं आपके साथ शेयर करूँगी कि उनके आखिर के लम्हात और मैं उनके साथ बिल्कुल थी, तो मैं कभी इंशाअल्लाह आपके साथ ज़रूर शेयर करूँगी। तो बस ये देखें यहाँ पे जो है ना प्याज का बहुत मज़ेदार सा तड़का जो है रेडी हो चुका है और इसको मैं अब दाल में डाल दूँगी। और इतनी बिज़ी रूटीन आजकल हो गई है, यूनिवर्सिटी भी स्टार्ट हो गई है और स्कूल कॉलेजेस सब खुल चुके हैं बच्चों के, तो बस बिज़ी रूटीन भी हो गई है गर्मी के साथ साथ। और गर्मी जो है ना वो अपनी उरूज पे है, ज़बरदस्त गर्मी है, पंखे के बगैर जो है वो गुजारा बहुत मुश्किल है। तो बस ये है, देखें तड़का रेडी हो गया है। अब मैं इसको जो है दाल में डाल दूँगी। थोड़ी सी हरी मिर्चें, पुदीना और अदरक ये सब भी मैंने जो है वो तड़के में डाल दिया है। और मैं तड़के में जो है एक ट्विस्ट देने के लिए इसको गरम मसाला और लाल मिर्चों का पाउडर जो है वो इसमें थोड़ा सा ऐड करती हूँ आखिर में बिल्कुल तेल में, और उसको फिर मैं तड़का लगाती हूँ तो उससे एक बहुत अच्छी सी खुशबू भी आ जाती है। तो मज़ेदार सा खाना रेडी हो गया है। और ये देखें, और ये काम करना ना मुझे बड़ा अच्छा लगता है तड़का डालने के बाद, और फ्राइंग पैन में दाल डाल के घुमाओ तो बड़ा अच्छा सा मुझे बहुत अच्छा लगता है ये। तो बस ये देखें रेडी हो गया था खाना। और फिर रेडी करके मैं जल्दी से शॉवर लेने चली गई थी, इसलिए कि मुझसे गर्मी में ना खाना नहीं खाया, स्वेटिंग हुई हुई होती है ना बॉडी पे तो खाना नहीं खाया जाता। तो मैं हमेशा, मेरी ये आदत है, मैं खाना बना के और फ़ौरन जो है ना शॉवर लेने चली जाती हूँ। तो जितनी देर में शॉवर लेके आती हूँ तो खाना वाना सब लग जाता है। तो देखिए बस ये हमने शीरमाल और रोटियाँ वगैरह मंगा ली थी और हमारा मज़ेदार माशाल्लाह से खाना रेडी हो चुका है। अल्लाह ताला आप सबके दस्तरखानों को भी हमेशा भरा रखे, हमेशा आप सबको खुश रखे। मुझे दुआओं में ज़रूर याद रखिएगा और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिएगा। इंशाअल्लाह ताला फिर अच्छे से व्लॉग के साथ मिलेंगे। अल्लाह हाफिज़।